अस्सलाम वालेकुम and welcome to channel Dastarkhwan ki Dawat. आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ Restaurant Style Butter Chicken ki recipe और ये इतना ज़्यादा मज़ेदार बनता है कि आप अपनी उंगलियाँ चाटने पर मजबूर हो जाएंगे। तो चलिए इस मज़ेदार सी रेसिपी को शुरू करते हैं। Butter Chicken बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक किलो ब्रेस्ट पीस लिया है विद बोन्स लिया है और साथ ही में मैंने यहाँ पर दो ड्रम स्टिक्स ले लिया है और इसे अच्छी तरह से मैंने दो तीन बार पानी बदल बदल कर धो लिया है। अब इसमें हम आधा किलो दही ऐड कर देंगे। मुझे ज़्यादा ग्रेवी बनानी है इसलिए मैं ज़्यादा दही ऐड कर रही हूँ। अगर आप कम ग्रेवी बनाना चाहें तो आप कम दही ऐड कर सकते हैं। साथ ही में दो टेबलस्पून अदरक लहसुन और हरी मिर्चों का पेस्ट डाल देंगे। एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, एक टीस्पून नमक, एक टीस्पून गरम मसाला पाउडर, आधा टीस्पून काला नमक, दो टेबलस्पून कसूरी मेथी, एक चौथाई टीस्पून रेड फूड कलर। इसे डालना ऑप्शनल है लेकिन इसे डालने से बहुत ही अच्छा बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसा कलर आएगा आपके butter chicken का। और अब इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे। तो हमने चिकन में मैरिनेशन को अच्छी तरह से मिला लिया है और अब इसे कवर कर देंगे और कवर करके इसे रख देंगे साइड में और जब तक हम दूसरी प्रोसेस करेंगे तब तक ये अच्छी तरह से मैरिनेट हो जाएगा। यहाँ पर मैंने बीस काजू लिए हैं, इसमें थोड़ा सा पानी डाल के इसे भिगा देंगे। जब ये अच्छी तरह से भीग जाएगा तब हम इसे पीसेंगे। और अब यहाँ पर हमने एक कढ़ाई ले ली है और यहाँ पर हमने चार टमाटर को मोटे-मोटे टुकड़ों में काट लिया है। चार मीडियम साइज़ के टमाटर लिए और इसे मैंने इस तरह के मोटे टुकड़ों में काट लिया है। ये हम ग्रेवी की तैयारी कर रहे हैं। अब इसमें हम ऐड कर देंगे सात से आठ तीखी वाली हरी मिर्च, साथ ही में डाल देंगे दस से बारह क्रश किया हुआ लहसुन, दो इंच अदरक को कद्दूकस करके डाल देंगे। अब इस तरह के ग्लास से माप के हम इसके अंदर पानी ऐड कर देंगे। ये टू फिफ्टी एम एल का ग्लास है, तो इसमें हम दो ग्लास पानी ऐड कर देंगे। साथ ही में एक टीस्पून नमक और एक टीस्पून तीखा वाला लाल मिर्च पाउडर ऐड कर देंगे और अब इसे गैस पर चढ़ा देंगे। तो अब इसे हमने गैस पर चढ़ा दिया है और अब इसे हाई फ्लेम पे जो पानी हमने इसमें डाला है उसे आधा होने तक हम इसे हाई फ्लेम पर पकाएंगे, या तो हमें इसे दस मिनट तक पका लेना है, जिससे कि टमाटर और अदरक लहसुन और हरी मिर्च जो हमने इसमें डाला है वो थोड़े से सॉफ्ट हो जाएंगे। तो टमाटरों को हाई फ्लेम पे पकते हुए दस मिनट हो चुके हैं और ये अच्छी तरह से सॉफ्ट हो गया है और इसका जो पानी है वो भी काफ़ी रिड्यूस हो गया है। तो अब हमने गैस के फ्लेम को बंद कर दिया है और अब इसे हम गैस पे से उतार लेते हैं। अब यहाँ पर मैंने एक बाउल ले लिया है और बाउल के ऊपर एक छाननी रख दिया है और ये जो ग्रेवी का बेस हमने तैयार किया है उसे हम पहले छान लेंगे। ऐसा हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि अगर हम पानी के साथ ही इसे पीसेंगे तो ग्राइंडर जार में से ओवरफ्लो होने के चांसेस होते हैं, इसलिए हम इसे पहले छान लेंगे। तो यहाँ पर इसके पानी को हमने छान लिया है और ये जो टमाटर और अदरक लहसुन मिर्ची जो बच गए हैं इसे हम पीस लेंगे।
तो यहाँ पर मैंने एक छोटा वाला ग्राइंडर जार ले लिया है। अब इसके अंदर ये जो टमाटर है उसे हम डाल देंगे और थोड़ा सा हम इसे अभी पीसेंगे और बाकी का जो है वो बाद में पीस लेंगे, क्योंकि हम छोटा ग्राइंडर जार यूज़ कर रहे हैं, इसलिए एक साथ में हम इसे नहीं पीस सकेंगे। और अब इसे अच्छी तरह से बारीक पीस लेंगे। तो हमने टमाटरों को अच्छी तरह से बारीक पीस लिया है। अब ये वाला जो बाउल है इसके अंदर हम ये जो पिसा हुआ टमाटर है उसे डाल देंगे और बाकी के जो बचे हुए टमाटर हैं इसे भी हम ग्राइंडर जार में डाल देंगे और इसे भी अच्छी तरह से बारीक पीस लेंगे। तो यहाँ पर हमारा ग्रेवी का बेस तैयार हो गया है, इससे हम ग्रेवी तैयार करेंगे। और जो काजू हमने भिगाया था उसे भी हमने उसके पानी के साथ ही पीस लिया है और इसे हमने इस कटोरी में निकाल लिया है। अब यहाँ पर एक हांडी में मैंने आधा कप ऑयल लेके इसे अच्छी तरह से गर्म कर लिया है। ऑयल जब अच्छी तरह से गर्म हो गया है तो इसके अंदर हम ऐड कर देंगे दो टेबलस्पून अदरक लहसुन और हरी मिर्चों का पेस्ट। और अब इसे मीडियम फ्लेम पे चलाते हुए बस दो से तीन मिनट के लिए भून लेंगे, जिससे कि जो अदरक लहसुन की कच्ची स्मेल है वो चली जाए। दो से तीन मिनट बाद अदरक लहसुन अच्छी तरह से भुन चुका है, इसकी कच्ची स्मेल चली गई है। तो अब इसके अंदर जो ग्रेवी का बेस हमने तैयार किया था वो डाल देंगे और साथ ही में डाल देंगे एक टीस्पून नमक, एक टीस्पून तीखा वाला लाल मिर्च पाउडर, एक टीस्पून गरम मसाला पाउडर, आधा टीस्पून हल्दी पाउडर और इसमें दो टीस्पून तंदूरी चिकन मसाला डाल देंगे। आप किसी भी ब्रांड का तंदूरी चिकन मसाला ले सकते हैं। मैंने यहाँ पर एवरेस्ट का तंदूरी चिकन मसाला लिया है और अब इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे। और अब इसमें हम ऐड कर देंगे आधा कटोरी ताज़ा घर की मलाई। अगर आपके पास घर की मलाई ना हो तो आप इसकी जगह पे फ्रेश क्रीम का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। और मलाई डालने के बाद इसे फिर से अच्छी तरह से मिला लेंगे और अब इसे कवर कर देंगे और कवर करके इसे मीडियम टू हाई फ्लेम पे बीच बीच में चलाते हुए इसे अच्छी तरह से तेल छोड़ने तक पकाएंगे। तो मसालों को हमने मीडियम टू हाई फ्लेम पे बीच बीच में चलाते हुए इसे 10 से 15 मिनट के लिए अच्छी तरह से भून लिया है। और अब आप देख सकते हैं ये बहुत अच्छी तरह से ऑयल रिलीज़ कर दिया है। तो अब इसमें हम ऐड कर देंगे मैरिनेटेड चिकन। इसे हम सारा मैरिनेशन के साथ ही डाल देंगे। और अब फ्लेम को मैंने हाई कर दिया है और हाई फ्लेम पर ही इसे बहुत अच्छी तरह से हमें मिला लेना है। और अब हमने इसे कवर कर दिया है और कवर करके इसे मीडियम टू हाई फ्लेम पे बीच बीच में चलाते हुए चिकन के अच्छी तरह से गलने तक और इसके अच्छी तरह से तेल छोड़ने तक हम इसे पकाएंगे। तो करीबन चार से पाँच मिनट बाद मैं आपको इसे ओपन करके दिखा रही हूँ और आप देख सकते हैं चिकन काफ़ी सारा पानी रिलीज़ कर रहा है और इसी पानी में ये चिकन अच्छी तरह से गलेगा। तो इसी तरह से हर चार से पाँच मिनट के बाद आपको ढकने को हटाना है, इसे चलाना है और इसे इसी तरह से आपको चिकन के अच्छी तरह से गलने तक और तेल छोड़ने तक पकाना है। तो करीबन पंद्रह से बीस मिनट तक हमने इसे मीडियम टू हाई फ्लेम पे बीच बीच में चलाते हुए पकाया है और अब आप देख सकते हैं ये बहुत अच्छी तरह से तेल छोड़ दिया है। तो बस इस स्टेज पे हम ऐड कर देंगे पिसा हुआ काजू। काजू पेस्ट डालकर इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे और काजू पेस्ट डालने के बाद आपको फ्लेम को मीडियम कर देना है। अगर आप फ्लेम को हाई पे रखेंगे तो इसके तले में चिपकने के चांसेस होते हैं।
और अब हमें इसे कवर कर देना है और कवर करके इसे मीडियम फ्लेम पे बीच बीच में चलाते हुए इसे पाँच से सात मिनट तक या ग्रेवी की कंसिस्टेंसी गाढ़ी होने तक हमें इसे पका लेना है। और जब तक हमारी ग्रेवी तैयार हो रही है, यहाँ छोटे गैस पे मैंने कोयले के दो पीसेस को जलने के लिए रख दिया है। तो पाँच मिनट के लिए हम इसे जलने के लिए छोड़ देते हैं। तो काजू पेस्ट डालकर इसे मीडियम फ्लेम पे पकाते हुए पाँच से सात मिनट हो चुके हैं और अब आप देख सकते हैं ग्रेवी की कंसिस्टेंसी गाढ़ी हो गई है। तो अब इसमें हम ऐड कर देंगे पाँच से छः हरी मिर्च जिसे मैंने बीच में से काट लिया है। और अब मैंने गैस के फ्लेम को बंद करके इसमें एक क्यूब बटर डाल दिया है और अब इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे। और ये जो बटर हम डाल रहे हैं इसे हमें गैस बंद करने के बाद ही डालना है, क्योंकि अगर आप बटर डाल के ग्रेवी में पका देंगे तो जो बटर का बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आता है वो नहीं आएगा। तो बटर को हमने अच्छी तरह से मेल्ट होने तक मिला लिया है और ये जो कोयले वाला गैस जल रहा था उसे भी हमने बंद कर दिया है। और अब इस ग्रेवी में हम स्मोकी फ्लेवर देंगे। तो ग्रेवी के ऊपर हमने एक कटोरी रख दिया है और ये जो कोयले के पीसेस है इसे हम इस कटोरी में डाल देंगे। और अब इस कोयले के ऊपर थोड़ा सा ऑयल या तो घी डाल देंगे और इसे कवर करके पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे, जिससे कि सारा जो स्मोकी फ्लेवर है वो ग्रेवी में आ जाएगा। इस स्टेप को आप ज़रूर करें, इससे बिल्कुल भी रेस्टोरेंट जैसा फ्लेवर आएगा आपके butter chicken में। तो ग्रेवी को ढक के रखे हुए पाँच मिनट हो चुके हैं और ये जो सारा स्मोकी फ्लेवर इसमें आना था वो आ चुका है। तो इस कटोरी को हम हटा देते हैं और अब इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे, जिससे कि जो स्मोकी फ्लेवर है वो सब जगह पे अच्छी तरह से मिल जाए। तो butter chicken हमारा बन के पूरी तरह से तैयार है और चलिए अब इसे सर्व कर लेते हैं। तो हमारा मज़ेदार सा butter chicken बन के तैयार है और इसका कलर और टेस्ट बिल्कुल रेस्टोरेंट वाला आया है, बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार बना है। आप इसे ज़रूर ट्राई करें और अगर आपको रेसिपी पसंद आई है तो आप मुझे इसे कमेंट करके भी ज़रूर बताएं। मिलते हैं ऐसे ही मज़ेदार और एक्साइटिंग रेसिपीज़ के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।